हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Sandeep Beginner में। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। देखिए आज जो हम बात करेंगे आपके syllabus को लेकर के, क्या आपका जो syllabus है वो चेंज होगा इस बार पेपर में या नहीं होगा। दूसरी बात हम करेंगे कि आपकी जो इस बार जो पेपर की जो Cut-off है वो कम जाएगी, ठीक है, किस वजह से जाएगी, क्यों जाएगी, जाएगी या नहीं जाएगी, उसके ऊपर बात करेंगे। इसलिए आपको वीडियो लास्ट तक देखनी है, जिससे आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन किसी भी तरीके से छूटे नहीं। और हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है, उसको ज्वाइन कर लेना, उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। पढ़ाई से संबंधित अपडेट आती है कोई भी, या भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी या पढ़ाई से कुछ भी होता है मैं उस पर डाल देता हूँ, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, वहाँ से उसको एक बार जाकर के ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम ग्रुप को, ठीक है। अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि आपका जो syllabus है वो चेंज होगा। तो देखिए मैं आपको बताऊँ, syllabus Change होता है और नहीं होता है उसके ऊपर कुछ भी हो जाता है, यानी कि उसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं कि syllabus Change कभी हो नहीं सकता, खूब हो सकता है। लेकिन अगर syllabus Change होता है तो आपको पता है उसके लिए पूरी नियमावली चेंज करनी पड़ती है। और ऐसा नहीं है कि इसको भर्ती बोर्ड कर सकता है अपनी ओर से, इसको भर्ती बोर्ड अपनी ओर से नहीं कर सकता। लेकिन जब भर्ती बोर्ड को ऐसा करना होता है तो वो जो syllabus Change करेगा उसमें क्या क्या परिवर्तन किए उसको उसको लेकर के वो भर्ती बोर्ड शासन के पास जाते हैं, वहाँ शासन को लेटर देते हैं कि इस तरीके से हम इस जो syllabus है इसको चेंज करना चाहते हैं, या पूरा syllabus Change करना चाहते हैं, या कुछ थोड़ा बहुत चेंज करना चाहते हैं। उसके बाद वहाँ शासन उसको चेक करता है, उसके बाद कुछ उसके ऊपर मीटिंग बिठाई जाती है, कुछ सीनियर अधिकारी होते हैं, कुछ यानी कि विशेषज्ञ होते हैं, उनके द्वारा ये चीज़ें मतलब गहनता से देखी जाती हैं। अगर शासन इस चीज़ की अनुमति दे देता है तो उसके बाद वो चीज़ें नए विज्ञापन में ऐड की जाती हैं, ठीक है, यानी कि पूरा नोटिफिकेशन ही उसके लिए चेंज होता है, उसके बाद आपका syllabus Change होता है। तो देखिए अब आपका नोटिफिकेशन आ गया और उसमें आपका syllabus भी आ चुका है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, आपके डेढ़ सौ प्रश्न ही आएंगे, तीन सौ अंकों का ही आपका पेपर होगा, ठीक है। लेकिन बस अब आपका syllabus Change हो या नहीं हो, पहली बात तो यह है अगर syllabus Change होता है तो थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है। पहले से आपको पता ही है कि syllabus किस तरीके का रहने वाला है, कैसे रहेगा, क्या रहेगा, तो इसलिए आपको कुछ ऐसा इसमें नया तो करना है नहीं, ठीक है। तो इसलिए आपको अच्छे तरीके से उसी पैटर्न पर तैयारी करनी है जो पहले से चलता आ रहा था, ठीक है। अब मैं आपको तैयारी के लिए बता दूं, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि तैयारी का जो आधार होता है किस तरीके से कैसे तैयारी करें। आपको पीवाईक्यू लगाने हैं और मैं उसके लिए एक बेस्ट बुक भी बता चुका हूं आपके लिए। पीवाईक्यू आप स्क्रीन पब्लिकेशन की बुक से लगा सकते हैं। इस बुक से फायदा क्या है, इसमें दो चार साल के नहीं, इसमें दो हज़ार छह से लेकर के अब तक के जितने पीवाईक्यू हैं वो सब कुछ इसमें दिया गया है और इसमें जो डिटेल एक्सप्लेनेशन है इनका वो भी बहुत अच्छे तरीके से दिया गया है। दूसरी बात, आप किताबों से पढ़ते जाएंगे या कहीं से भी किसी भी तरीके से ऑनलाइन बैच लेकर के तैयारी कर रहे हैं, उसके बाद फिर आपको प्रैक्टिस करनी होती है, तो इनका प्रैक्टिस सेट भी आता है किरण पब्लिकेशन का, प्रैक्टिस लगाएं, ठीक है। और इन दोनों बुक में बहुत अच्छे तरीके से इनका जो डिटेल एक्सप्लेनेशन है बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाया गया है सरलतम भाषा में। अगर आपको ये लेनी है तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो वहां से जाकर इनको आप परचेज कर सकते हैं, ऑफलाइन भी आपको ये मिल जाएंगी। अब हम बात करते हैं आपकी Cut-off को लेकर के कि आपकी जो Cut-off है वो कम जाएगी इस बार। देखिए आपको जो एग्जाम डेट है वो आपने कई बार सुन ही चुके हैं कि आपका जो एग्जाम डेट है फिलहाल जो चर्चा में चल रही है वो चल रही है ग्यारह फरवरी। अगर आपका एग्जाम ग्यारह फरवरी को ही होता है तो आप ये मान करके चलिए कि इस चीज़ का आपकी Cut-off पर बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा। अब मैं आपको बताऊं, देखिए, जिनको तैयारी पहले से करनी थी वो तो तैयारी कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है कि जिनको अच्छे तरीके से तैयारी करनी थी वो मन से पहले से तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ऐसा कुछ नहीं है, चाहे एग्जाम कल हो जाए चाहे चार महीने बाद हो जाए। लेकिन ज़्यादातर संख्या में वो कहते हैं ना कि भीड़ वाला सिस्टम है, उस भीड़ में जो इसमें फॉर्म भरे जाएंगे कितनी भी, उसमें ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं जो उसी टाइम पर तैयारी करते हैं जब नोटिफिकेशन आ जाता है या भर्ती थोड़ी नज़दीक आती है, ठीक है। तो उनको अब इसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाएगा तैयारी करने के लिए, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा चांस है अगर आपका एग्जाम ग्यारह फरवरी को ही हो गया तो आप ये मान करके चलिए कि आपकी जो Cut-off है वो बहुत कम जाने वाली है। अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चीज़ का फ़ायदा उठाएं कि आपकी जो Cut-off है इससे आप पर कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, कम जाएगी या ज़्यादा जाएगी, लेकिन आप जिस तरीके से पहले से तैयारी कर रहे हैं इस चीज़ का बस इतना फ़ायदा उठाएं। अगर आपके पास जल्दी एग्जाम आ गया है तो आपको कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। और जो अभी तैयारी कर रहे हैं उनको बस एक काम करना है, पीवाईक्यू लगाने हैं। पीवाईक्यू से एक आइडिया हो जाएगा आपको किस तरीके से पेपर आएगा, उस तरीके से आपको तैयारी करनी है और एक सिलेक्टिव वे में तैयारी करनी है। यानी कि जो चीज़ें हमें जिस लेवल से पढ़नी है, कांस्टेबल का एग्जाम है तो कांस्टेबल के तरीके से ही होगा ये। ऐसा नहीं है कि आपने कोई मैथ की बुक उठा ली और सीजीएल का जो एग्जाम है उसके जो पीवाईक्यू है वो लगा लिए, या जीएस के लिए कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बुक ले ली, या रीजनिंग के लिए। आपको पता है इसमें हिंदी और रीजनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो ऐसे सब्जेक्ट हैं कि इसमें बहुत ही एक तो सरल प्रश्न आते हैं और बहुत ही कम संख्या में लोग ऐसे होते हैं जो इनके प्रश्नों को गलत करते हैं। जहां सभी अपने प्रश्न सही करते हैं, अगर वहां भी आप गलत करेंगे तो आप बहुत पीछे रह जाएंगे। तो इसलिए आप हिंदी और रीजनिंग पर विशेष करके ध्यान दें, तभी आपका स्कोर अच्छा रहेगा। और मैथ में आप प्रैक्टिस करते जाएं, क्योंकि आपको पता है उसमें सिर्फ उन्नीस प्रश्न आते हैं और उसमें अगर आप पीवाईक्यू भी अच्छे तरीके से लगा लेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। जीएस में आप बहुत अच्छे तरीके से सिलेक्टिव वे में किसी भी बुक से आप पढ़ सकते हैं, उसके लिए आप अच्छे तरीके से तैयारी करिए। उसमें आपको एक चीज़ हेल्प करेगी, उसमें आप लोग पीवाईक्यू देख सकते हैं, उसको आपको एक आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से आपके प्रश्न आएंगे। तो ये सारी चीज़ें थी, मैंने आपको बता दी कि इस बार Cut-off कम होने के चांस क्यों है। लेकिन ये Cut-off तभी कम मानी जाएगी, जो मैं कह रहा हूँ ये तभी कम होगी जब आपका एग्जाम है जो ग्यारह फरवरी को हो जाता है, ठीक है। और मैंने आपको बता दी कि syllabus में किसी भी तरीके का कोई भी बदलाव नहीं होने वाला है। बुक भी मैंने जो पीवाईक्यू वाली बताई उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दी है, और हमारे टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर लेना, उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और भी आपको कोई डाउट रहता है, कोई बात आप कमेंट करके बताइए। तो आज बस मुझे फिलहाल यही जानकारी देनी थी। अब मिलेंगे अगली नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।